चलो अब देखब चंद्रसूर कर बारे में। इकर लगिन माटी और जलवायु। समशीतोष्ण जलवायु जहां औसत वार्षिक बरसात 70 से 115 सेंटीमीटर हो, इकर ले बढ़िया है। बढ़िया निस्के वाला पानी वाला जे माटी है जेकर पीएच मान सामान्य रहे उसन माटी में इकर खेती बढ़िया से होयल। इकर उन्नत प्रभेद है जे ए ए। बिहिन कर दर 5 किलोग्राम प्रति हेक्टर रहे चाहिए और लगाए कर बेरा है सितंबर से अक्टूबर। दर से दर कर दूरी, दर से दर कर मध्य कर दूरी 20 से 30 सेंटीमीटर यदि रही तो बहुत बढ़िया और गाढ़ा कर गहराई 1 से 1.5 सेंटीमीटर। इके पटाए बुने कर तुरते पाछे जखन ये अगुवाए लगे तखन इके पटाए देख चाहिए और दोसर धाव 30 दिन कर बादे पटाए देख चाहिए। फली मन में दूध भरे बेरा एक धाव और पानी के पटाए देले बहुत बढ़िया रही। अब तोड़ेक और कोड़ेक है। 100 से 110 दिन कर पाछे जखन इकर पतई पियर होएक लागे और बीजा कर रंग लाल दिसक लागे तखने इके तोड़ देख चाहिए। अब इकर उपयोगी भाग कौन है और कितना उपज है। 10 क्विंटल बीजा प्रति हेक्टर ई देल और 10 से 15 क्विंटल बिहीन ई प्रति हेक्टर इकर से भेटायल। अब इकर उपयोग का का हमें है। पाचन संबंधी रोग में इकर उपयोग होयल, मूत्र शुद्धि में, पेचिस में, जनीमन कर बहुत सन बीमारी में, छुआ जन्माल कर बादे जखन माय कर शरीर तनी कमजोर हो जायल तो उकर क्षतिपूर्ति लगिन इकर उपयोग होयल। अस्थमा निरोधक, खूनी बवासीर, जेकर शरीर सुदृढ़ नखे, कमजोर है, उके शक्ति देख लगिन इकर उपयोग होयल। जन्म कर बादे जनी मन कर दूध उतरे कर समस्या से ई निदान करवायल। दुधारू पशु मन कर भी दूध बढ़ाए लगिन इकर दवाई बनाल जायल। तो देखो भाई, इकरो बहुत बढ़िया बढ़िया उपयोग है। तो इके अपन घर कर अपन खेत कर आसे पासे लगाओ और इकर उपयोग करो।